ले जनाब, अब अगला लेक्चर जो है हमारा इस machine learning के 40 दिन के चिल्ले का, ऑब्वियसली आई नो कि यहाँ पे जो चीजें हम देख रहे हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे बड़ी चीज ये है कि यार AI में कौन आगे चला गया, कौन पीछे रह गया। जाहिर बात है पता तो होना कि कौन कौन AI यूज कर रहा है। जब भी AI का नाम आता है आप सबके दिमाग में कौन सा नाम आता है, किस कंपनी का, किस इंडस्ट्री का नाम आता है। सबसे पहले एक टर्म भी इंग्लिश में इंट्रोड्यूस हो गई है AI के हवाले से, यार गूगल कर ला, हम ये तो नहीं कहते सर्च कर लो, गूगल कर लो, समझ रहे हैं बात को। सो गूगल AI यानी कि machine learning बेस्ड टेक्नोलॉजी के अंदर सबसे आगे थी, अभी भी है इन सम फ्यू टर्म्स, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता डिपेंड करता है कि कौन से फील्ड में कौन सी चीज आगे है। इतना AI के अंदर इनकलाब आ चुका है। सबसे पहले है जो गूगल, फिर दूसरी माइक्रोसॉफ्ट है, आपने नाम सुना होगा, तीसरी फेसबुक यानी कि मेटा, जिन्होंने नाम चेंज कर दिया। नाम चेंज करने से याद आया आपको ट्विटर के नाम के चेंज का भी पता चल गया होगा, उसका नाम एक्स रख दिया गया है, और AI news के अंदर मैंने बड़ी डिटेल में इस पे डिस्कस भी किया। Then Amazon, IBM, Intel, Apple, Tesla, Nvidia. Nvidia का किस किस को पता है? जिसको पता है ऑब्वियसली उसका कुछ शौक है गेमिंग के अंदर, अगर नहीं पता तो ग्राफिक डिजाइनिंग या इस तरह के अंदर होगा। एनवीडिया एक बहुत बड़ी कंपनी है, अच्छी खासी कंपनी है जो आपको ग्राफिक कार्ड्स बना के देती है। खैर, ओपन AI, चैट जीपीटी इनकी है, आपको पता होगा। देन स्टेबिलिटी AI, आजकल मैं ओपन सोर्स वाली चीजों का नाम आगे रख रहा हूँ, बाकी तो मिड जर्नी और there are many and many more. तो ये कंपनीज हैं, कुछ बिग प्लेयर्स हैं जो काम कर रहे हैं AI की बेस के ऊपर, and they are earning a lot, they are controlling the data. अब आप मुझे बता सकते हैं कि इन सारी की सारी कंपनियों के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं? कोई अंदाजा, एनी आइडिया? तो इसका मतलब ये हुआ कि जहां पे इनके हेडक्वार्टर्स हैं मोस्ट ऑफ द कंपनीज के, मोस्ट ऑफ द कंपनीज के, या जिस जगह पे इनके हेडक्वार्टर्स हैं, इसका मतलब है कि वो लोग उस कंट्री के रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो कर रहे हैं। इसका ये भी मतलब है कि वो कंट्री के पास सबसे ज्यादा डेटा है। अगर कोई AI या machine learning की बेस पे कोई ऐप आ रही है, कोई एल्गोरिथम आ रहा है, तो उस कंट्री के पास डेटा ही है ना। क्या ख्याल है, ऐसा ही है कि नहीं है? सो, अब हम देखते हैं कि ये कंपनीज किस तरीके से AI को यूटिलाइज करती हैं। गूगल बहुत ज्यादा इन्होंने इन्वेस्टमेंट की है AI के अंदर डिफरेंट प्रोडक्ट्स में, जिसमें आपकी सर्च, जो सबसे पहले गूगल सर्च जिसको मैं बोल रहा था गूगल कर लें, जिसको आजकल चा-, लोग चैट जीपीटी कर लें बोलते हैं, सर्च असिस्टेंट है उसका, ठीक है। एंड देन उसके बाद आपके पास ट्रांसलेट करना, फोटोज के ऊपर आप स्टोर करके टैग करके, there are many things, Google images search आप जो करते हैं, and there are a lot of things including Bard and PaLM and there are many software जो ये बिल्ड कर रहे हैं। तो बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ये AI के अंदर। दूसरी माइक्रोसॉफ्ट है, आपको अगर नहीं पता तो ये बिंग के अंदर जितना चैट जीपीटी फोर का एल्गोरिथम था वो इंक्लूड इन्होंने कर दिया already. Open AI chat GPT के अंदर अच्छी खासी इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया रिसेंटली। और ऑफिस 365 यानी कि ऑफिस की जितनी प्रोडक्ट्स हैं, Microsoft Word, PowerPoint, Excel, project, notes, so on and so forth, उन सभी के अंदर डायनामिक 365 का कॉन्सेप्ट लॉन्च होने वाला है और उसके अंदर आप ये AI बेस्ड टेक्नोलॉजी को यूज कर सकते हैं। And they are, uh, going to launch this very soon. Health care bot services हैं, एक्सबॉक्स इनका गेमिंग के हवाले से, and there are many things. Microsoft की सबसे बड़ी खासियत यह है कि ये गिटहब कोड रेपोजिटरी को ओन करते हैं। इसका मतलब ये दुनिया में जितने ओपन सोर्स कोड हैं उनका डेटा किनके पास है जी? माइक्रोसॉफ्ट के पास। ये है गेम बड़े वाली, उन्होंने डायरेक्ट गिटहब खरीदी हुई है। तो गिटहब के ऊपर जितने रिसोर्सेज, अगर किसी को नहीं पता, GitHub is one of the website जो हम बहुत एक्सटेंसिवली यूज करने वाले हैं, ठीक है। और इस पे अपनी आप IDs as soon as possible बना रहे हैं, and they are collaborating with OpenAI. Then हम चलते हैं जनाब फेसबुक पे। फेसबुक या मेटा दोनों सेम चीजें, मैं मेटा इस वजह से नहीं लिखा, फेसबुक ज्यादा फेमिलियर, अ, यहाँ पे आपको, अ, कॉल करता है, तो we will see. Applying AI for social media data, आपको पता है कि आपको स्पेसिफिक वही एड्स आ रही होती हैं, वही वीडियोस आ रही होती हैं, वही चीजें आ रही होती हैं जिनमें आपका इंटरेस्ट शो होता है, and you are having really precise things there. Facial recognition, language translation भी होती है कि आप, आप अपने किसी दोस्त, फॉर एग्जांपल मेरे अक्सर औकात इटालियन दोस्त जो हैं, कोलीग्स, रिसेंट कोलीग्स जो पुराने कोलीग्स हैं, उनकी पोस्ट आती है इटालियन में, नीचे लिखा होता है ट्रांसलेट पोस्ट, तो ऑटोमेटिकली ट्रांसलेट हो जाती है। So they are implementing that thing. फिर उन्होंने एक लाइब्रेरी बनाई है जिनका नाम है PyTorch, and then Llama 2 framework जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है। ये फेसबुक बहुत ज्यादा काम कर रही है इसमें। देन आपका अमेजोन है जिसमें क्या होता है कि आप डिफरेंट किस्म की, अच्छा आपको अलेक्सा का पता है, सीरी का पता होगा, गूगल सर्च असिस्टेंट का पता होगा। So these all things work on AI, ठीक है। रोबोट्स हो गए उसके जो वेयर हाउसेस के अंदर यूज करते हैं, there are lot of things. IBM क्या कर रही है, AI रिसर्च की पाइनियर है। हमने हिस्ट्री देखा, आईबीएम AI रिसर्च की पाइनियर है, लेकिन उन्हें ही पीछे रह गई है। ये वो दोस्त है जो दोस्तों, दोस्तों को नकल लगवा के खुद कम नंबर लेके पास हुआ है, आईबीएम, ठीक है। मतलब होता है ना अक्सर औकात क्लास के अंदर आप कहते हैं कि यार मुझे पेपर हल करवा दिया, आपने करवा दिया, आपका दोस्त ज्यादा नंबर ले गया, ये खुद पीछे रह गए। They are pioneer but they are not really good into AI right now, क्योंकि हाँ हैं जरूर, there are many things, Watson Studio वगैरह इनका, और there are many, uh, for example इनकी रेसिपीज के रिपोर्ट्स और क्वांटम कंप्यूटर के अंदर ये काम कर रहे हैं, बट AI की दुनिया के अंदर थोड़ा पीछे चले गए हैं। फिर इंटेल है जिसके अंदर ये AI को यूटिलाइज करके अब नई चिप्स बना रहे हैं, जो मैंने आपको पहले भी बताया। एप्पल जो है सबसे इंपॉर्टेंट, उधरों सीरी का नाम लो वो सामने आ जाती है। एक ये है एप्पल की सीरी, एक पंजाबी दी सीरी होंदी है। सो सीरी वॉइस असिस्टेंट जो है बहुत <laughs> अच्छे तरीके से, सॉरी फॉर दैट, यार वो नहीं होती बकरे की सीरी, क्या हो गया?
So computer vision camera है, फेस आईडी और ऑगमेंटेड रियलिटी के ऊपर एप्पल के जितनी वेबसाइट्स हैं, जितने प्रोडक्ट्स हैं वो काम करती हैं। आपने पता होगा कि आईफोन 14 बाद में आता है, पहले लोग गुर्दों का रेट पूछने लग जाते हैं कितने का बिकेगा। सो, उनको पता होता है कि ऑगमेंटेड रियलिटी के ऊपर काम करना, ठीक है। पंजाबी में जो सीरी होती है वो होती है सदके की सीरी, जो आप समझ रहे हैं वो भी ठीक है। Tesla auto pilot self driving car capabilities powered by AI also using for manufacturing. सबसे बड़ी बात, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜਹਾਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ है, या वो जहाज जिसमें आप बैठते हैं और पाकिस्तान से उमरा शरीफ के लिए या हज के लिए जाते हैं या अपनी स्कॉलरशिप के लिए जाते हैं, तो क्या वो पायलट ऐसे बैठ के टां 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 पी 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 करके चला रहा होता है? नहीं, वो सारा artificial intelligence पे चल रहा है। उसने पाथ सेट कर दिया, अपनी आँख सेट कर दी, उसने हाइट वेट ये सारा कुछ जितनी चीजें हैं, हाइट वेट नहीं करता, हाइट करता है और अपनी स्पीड वगैरह मेजर करके लगा देता है, वो ऑटोमेटिकली सारा कुछ ऑटो पायलट पे चल रहा होता है, ठीक है। So auto pilots is one of the thing जो AI की बेस पे चलती है। एनवीडिया ने बहुत कमाल कमाल के जीपीयूज लॉन्च किए हैं। ये जो फोर के आप सुनते हैं नाम, अगर आप कंप्यूटर से कोई चीज इनपुट ले रहे हैं तो उसके पीछे जीपीयू होता है। जीपीयू क्या आता है? ग्राफिक ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट्स। और ये जीपीयू स्पेशली आपके कूडा और बाकी इस किस्म के जो है डीप लर्निंग के लिए भी यूज होते हैं। बाय द वे गेमिंग के लिए ये जीपीयू यूज होते हैं। एंड देन ओपन AI क्या कर रहा है, आपको research lab exploring safe artificial intelligence. ये कह तो सेफ रहे हैं, समझ रहे हैं ना आप, ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਨੇ। सो, उन्होंने जीपीटी थ्री लैंग्वेज मॉडल डाला, फिर जीपीटी फोर डाला, अब ये जो है इसको विजन की तरफ लेके जा रहे हैं। AI न्यूज जरूर सुने जो हर उतवार शाम नौ बजे के करीब आप, आपके सामने मैं लेके आता हूँ। आप सिर्फ मेरा codanics के चैनल पे जाके AI न्यूज लिखें तो आपको पता चल जाएगा। Then stability AI, stable diffusion models यानी कि S D X L one, ये मिड जर्नी के करीब करीब आपको अलग किस्म की तस्वीरें देता है, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, ओपन सोर्स है। बेलूगा वन एंड बेलूगा टू इनके दो मॉडल्स आए हैं जो चैट जीपीटी से भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। If you don't know about those please try them out. अब यहां तक आपको सारी चीजें समझ आ गई होंगी। And if you have any question you can write down in the comment section या आप चैट में पूछ सकते हैं। And then we are jumping towards our next lecture.